Hello friends, welcome to cooking with Swad. आज मैं आप सभी के साथ गेहूँ के आटे से बनी हुई आलू प्याज की कचौरी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसके सारे Ingredients आपको आपके किचन में मिल जाएंगे। ये कचौरियाँ आटे से बनाने के बाद भी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होती हैं और इनका टेस्ट भी बहुत लाजवाब है। तो चलिए देख लेते हैं ये कैसे बनाते हैं। कचौरी बनाने के लिए सबसे पहले एक कटोरी गेहूं का आटा लेंगे। अब इसमें तीन चम्मच के करीब तेल डालेंगे, एक चम्मच अजवाइन। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए आटा कुछ इस तरीके का दिखना चाहिए। अब इसमें ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर इसका टाइट आटा लगा लेंगे। आटा ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए। तो देखिए मैंने आटा गूंद कर तैयार कर लिया है। अब इसे 20 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। अब कचौरी में भरने के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो पैन में दो चम्मच तेल डालें, आधा चम्मच सौंफ, एक चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच जीरा। अब इसे एक मिनट तक भून लें। गैस का फ्लेम अभी लो ही रखें। अब इसमें एक कटा हुआ प्याज डाल दें। अब आप गैस का फ्लेम मीडियम कर सकते हैं। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे सिर्फ चार से पाँच मिनट ही पकाएं। अब इसमें उबले हुए आलू डाल दें। मैंने यहाँ पर चार उबले हुए आलू डाले हैं। अब इसमें एक चम्मच या फिर अपने टेस्ट के अनुसार नमक डाल दें। इन सभी चीज़ों को चार से पाँच मिनट पका लें। अब हमारी स्टफिंग लगभग बनकर तैयार है। लास्ट में इसमें एक चम्मच Amchur Powder डालेंगे। अब स्टफिंग अच्छे से तैयार हो गई है, इसे ठंडा होने के लिए रख दें। बीस मिनट हो गए हैं, आटा भी चेक कर लेते हैं। अब इसे फिर से थोड़ा सा गूंद लेंगे। आटे को तब तक गूंदें जब तक कि ये इस तरह से चिकना ना दिखने लग जाए। तो देखिए मैंने इसे गूंद लिया है। अब इसकी लोइयां काट लेंगे। जितनी बड़ी आपको कचौरी बनानी है उतनी बड़ी बड़ी लोइयां काट लें। अब एक लोई लेंगे और बाकी सारी लोइयों को साइड में रख दें। अब जिस तरह से रोटी को बेलते हैं उसी तरह से थोड़ा सा इसे भी बेल लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है, सिर्फ थोड़ा सा ही बेलना है। स्टफिंग भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब इसमें भरेंगे।
यहाँ मैं एक चम्मच के करीब स्टफिंग इसमें डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा ना भरें इसमें, नहीं तो ये फट भी सकती है। अब इसे बंद करेंगे। साइड में से थोड़ा-थोड़ा आटा उठा के इसकी प्लेट बनाएं। जिस तरह से मोमोज़ को बंद करने के लिए उसकी प्लेट बनाते हैं, उसी तरह से आप इसमें भी बनाएं। ये देखिए इस तरह से। अब इसे इस तरह से बंद कर दें। थोड़ा सा गोल गोल करें और फ्लैट कर दें। देखिए यहाँ पर हमारी एक कचौरी बनकर तैयार हो गई है। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ इसे बंद करने का। तो सेम उसी प्रोसेस से इसे बेल लेंगे और भर लेंगे। अब आप साइड में से थोड़ा सा आटा उठाएं और इसे इस तरह से दबाते हुए बंद कर दें। इस तरह से भी ये बहुत आसानी से बंद हो जाती है। थोड़ा सा गोल गोल करें और फ्लैट कर दें। तो देखिए हमारी दूसरी कचौरी भी बनकर यहाँ पर तैयार है। इसी तरह से बाकी की कचौरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। अब एक पैन लेंगे और इसमें तेल डालेंगे। मैं यहाँ कचौरियों को शैलो फ्राई कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तेल थोड़ा ज़्यादा ले लें और उसमें तल लें। अब दो से तीन मिनट एक साइड कचौरी को पकाएंगे, फिर पलट देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें। कचौरियों को तब तक उलट पलट कर सेकें जब तक इसमें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। मुझे यहाँ पाँच से सात मिनट हो गए हैं और इसमें अच्छा सा कलर भी आ गया है। अब मैं इसे टिश्यू पेपर पर निकाल लूँगी। अब आप इसे अपनी किसी भी मनपसंद चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मैंने इसे हरी धनिया की चटनी और इमली की चटनी के साथ सर्व किया है। ये बहुत ही क्रिस्पी बनी है। आप इसकी आवाज़ सुनकर भी देख सकते हैं ये कितनी क्रिस्पी है। तो देखा आपने, गेहूं के आटे से बनाने के बाद भी ये कचौरियाँ कितनी ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुई हैं और इनका टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब है। तो अब देर किस बात की, आप भी इसे बनाएं और एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।